और यह नमस्कार दोस्तों आप से लोगे का हमारे चेनल पे बहुत वह तक तो आगा थे दोस्तों आज में क्लास 11-20 पी का क्वेश्चन नमर 18 से करने जा रहा है पिछले वीडियो में दोस्तों को सब्सक्राइब आप लोग अचासे समझ में आएगा क्वेशन वेटिन कहा रहा है कि find the slope of the line which makes an angle of 30 degree क्या कर दोस्तों कि हम लोग को उस लाइन का slope निकालना है जो कितना degree का angle बनाता है 30 degree का angle बनाता है with positive direction of y axis मतलब y axis के साथ positive direction में 30 degree का angle बनाता है यहां मेजर का रहा है किसे anti-clockwise से anti-clockwise का मतलब क्या हो कि पॉजिटी डियक्शन में यह question दोस्तों most important है क्यों important है यहां समझें किसमें लोग गलती क्या करता है जैसे यहां पर angle दिया गया 30 साथ हमनों को 30 degree angle दिया गया है देखिए आप हमनों क्या कि है यह x axis है और y axis के positive direction के साथ हमनों क्या कि एक line यहां पर क्या के draw कर लिए तो कि तो वाइक्स के positive direction के मतलब क्या हो गया जैसे यहां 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 कितना गए 30 degree दिया गया है और कि यहां जो कने क्या निकालना एकस्ज निकालना है स्लूंप क्या होता है कि आग्षी साथ एंटी अंगे बनता है तो क्या था स्लूप होता देखिए खाशिक बैए यहां फिर इसके साथ यह अंत्री कsource सोगें सब्सक्रास क्या च्ञाहिए मतलब सबाएं कि यह 30 डिडी हो गया है साथ में यहां पर कि जैसे दोनों एक्सिस जहां पर मीट करता है और इजिन यह क्या होता है यह 90 डिडी हो जाएगा तो आप इसको तो मेंशन कर लिजे जिसे माले यहां पर यह है तो लिखेंगे कि यह अपेसी एक्वल टु क्या हो जाएगा व्याओ यह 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 जाएगा एक्वल यानिके बिल्ट बिल्ट यह और यह एक्वल हुगिंग लुक्र वह फोर्व यह यह बी ऐंगिल एक वी कितना है क्या नाइंटी डिडी क्योंकि दोनों एक्सिस क्या कर रहा है यहां पर मिट कर रहा है तो ने एक्सिस एक दूसरे क्या था परफेंडी कदर होता है इन ट्रेंगिल कि ए ओ बी में अब दोस्ते कि यह 30 है यह 90 है यह कितना हो जाएगा बताएगे कि यह हो जाएगा आम लोगों को यह हो जाएगा 60डिसे कि कैसे अगें बी वोन होगा जायागा तो लेकि इंटर रेंगील ओवी एंगल एप्लस एंगेल ओप्लस एंगेल एक स्टेवरे को एक स्टेष्ट डिघ्रे सब्सक्राइब केंगेल वी कितना यह सक्षनेट सब्सक्राइब कर लिए यह से एंगल बी परण ब squash को 30 को कितना 185 मायनस त्वेंटी यानि यानि कि को जाएक उकषिब हो जाएगा है यह यह नाव लिख्याँ आपर नाव एंगिल ए बी ओ धिया प्लस एंगिल एक्स एक्वल कितनา 60 डिगरी कि ए अबिक फिलिक सिप्स लिप्लस एंगल एप्मझ निकालना है की एंगलंगेऑ एक एक्स यूल हो जाए लिखान यही यही एंगील जो है जो आप हो दो अले हं ग्ला में 2025 तो लिखेंगे दियरफोर थीटा इकवल टू 120डेगे अब यहां सोलोप निकल देंगे तो लिखेंगे वी नोग दाट वी नोग दाट अधक एम एकवल टो टू अधक टेन थीटा होता है नहीं अधक फूट कर दीजी एम एकवल टू हो जाएगा 10 theta क nota 120 degree आगे दीखिए 1020 कोल्ट क्या आज सकते है 90-0 양ञटिय अब प्लस मैंटियश्य ताभ एता हो तो हम सकते हैं कि तेन नान्टिओ प्लस ये थीटा थीता है धीक क्या होटा – मैस के द आट वीवर्ण हीएक मास्कर कोट थीटा है टीके 1090 प्लस ये थिटा है मैने माइने सेभी थिटा है यानि कि माइननस कॉट थार्टी माइनस एटिथी के बहुत है जैनि का शोप निकल गयार जुटना ढिल सिट्वार कि लिएंगे देरफोर स्लोप देर sols लोप कि एक कॉलव टू-माइनस रूट अर्ड हम नहीं का तो यही मैं दोस्तों इसका मैं सेप्षर था आप आप लोगों को समय होगा हो इसका नेफ ग्रेश्व नमीर को नंग्र between the lines whose slopes are given this and this यह रूट 3 और यह है 1 अपन रूट 3 क्या करता है दोस्तों कि हम लोगों को एंगिल निकालना है लाइन के बीश का उसका स्लोप हम लोगों को दिया है रूट 3 एंड 1 अपन रूट 3 मान लिए पाला लाइन यह है दोसा लाइन यह है प्लोब एंगिल निकालना है पाईला लाइन का का स्लोप यहां पे रूट 3 दिया गयी अपन गया है ग्यों को दो सिलोप दिया रहें और बूग soreras मौट यहां पर डालेंगे M2 माइनस M1 अपन में 1 प्लस M1 इंटू M2 यहां पर लेट कर लेट कर लिए कि लेट जो पहला स्लोप है वह है M1 यानि कि रूट 3 अब यहां पर लिखेंगे कि वी नो देट यहां पर फोर्मला यहां से लगाएंगे यहां जागा 10th ृट इक्वल टू M2 माइनस M1 अपन में 1 प्लस M1 इंटू M2 यहां बैलू पूट कर दिजे यहां जागा 10th ृट इक्वल टू M2 लेखें M2 का बैलू कितना है वन अपन रूट 3 माइनस M1 यानि कि रूट 3 अपन में 1 प्लस M1 यानि कि रूट 3 इंटू M2 यानि कि 1 अपन रूट 3 अब इसके आप सॉल्व कर देखें सब्सक्राइब करेंगे यह हो जाएगा माइनस 2 अपन में रूट 3 और इसके नीचे में हो जाएगा 2 आगे देखिए तैन थीटा इकोल टू हो जाएगा हम लोगों को दिखिए उपर में क्या फ्रेक्षान है यहापे नीचे में सिंग्ल टाम है यहापर कर दिजिए हैंपर यहां पुछ हो जाएगा 10 deep equal to अब इसuman मॉट से बाहर करेंगे पजीटिफ हलू मिलेगा तो एक उयाँ थीटर एक्वल टू गो है अब दोसे देखिए कि 10 के case में 1 upon root 3 कितना डिग्री का वेल होता है थर्टी डिग्री का 10 30 का वेलू कितना होता 1 upon root 3 कि 10 से 10 यहां पहले मिनेट हो जाएगा थीटा इकूल टू क्या हो जाएगा 30 डिग्री ओके लिखें देर्फोर एंगिल देर्फोर एंगिल इज थर्टी डिग्री यह दोस्तों क्वेशन नंबर 19 का अंजर होगी है आप लोगों को समझ में आ गया होगा और इस तरह क्वेशन दोस्तों एक्जाम में आते हैं इसका अपलों अच्छा से कीजिए अब इसका देखिए नेक्स क्वेशन क्वेशन क्व आप निकालने के लिए लिए इसको लिए यहां पर प्लास रूट करेंगे जो पहला स्लों पहले है है M1 M1 का वैलू है 2 माइनस रूट 3 and M2 का वैलू है M2 का वैलू है 2 प्लस रूट 3 ओके अब यहां प्लिखेंगे वी नो देट कि वी नो देट 10 थीटा इकोल क्या होता है मॉड में M2 माइनस M1 अपन में 1 प्लस M1 प्लस रूट 3 माइनस M1 का वैलू है 2 माइनस रूट 3 माइनस M1 का वैलू है 2 माइनस रूट 3 यहां ब्रेक्ट इस लिए देहां ताकि यहांप साइन चेंज होगा अपन में 1 प्लस M1 माइनस M1 का वैलू है 2 माइनस रूट 3 इंटू M2 का वैलू कितना 2 प्लस रूट 3 मॉडलास यहांप इस लिए आ यहांप इसका वैलू का वैलू आजे पोजिटिव आजे ओके देखिए आप M2 का भावरू था 2 प्लस रूट 3 रख दिए माइनस M1 का भावरू 2 माइनस रूट 3 अपोन में 1 प्लस M1 यानिके 2 माइनस रूट 3 और इंटू M2 यानिके 2 प्लस रूट 3 अब इसों सॉल्व कर लिए देखिए आपे यह हो जाएगा 10 theta equal to यह 2 प्लस रूट 3 माइनस इसको multiply करें तो हो जाएगा माइनस 2 और माइनस माइनस हो जाएगा प्लस रूट 3 अपोन में यह 1 प्लस देखिए A माइनस B इंटु A प्लस B क्या हो जाएगा A स्कॉर माइनस B स्कॉर यहांगे 2 का स्क्वार माइनस B स्क्राइब यानि कि रूट 3 का स्क्वार कि एहाँ आफ समझेव। अपॉन में यह जाएगा 1 प्लस यह जाएगा 2 का स्कॉर 4 माइनस स्कॉर से रूट कैंसिल हो जाएगा यह जाएगा 3 आगे देखिए यह जाएगा अम लोगो टैन थीटा एकॉल टू मोट में टूरू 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 यह जाएगा आगे दीए यह जाएगा टैन थीटा इकॉल टू हो जाएगा रूट 3 आगे देखिए इस कुछता से लिए सकते हैं 10 थीटा इक्वल तो इसको रूट मोट से बाहर करेंगे तियों से पॉजिटीव रूट 3 अब 10 के के कितना डिग्री का बताई है 10 के केस में रूट 3 होता है 60 डिग्री इसको रूट 3 को टेंशिक्टी रिसकते हैं 10 से 10 हो जाएगा थीटा इक्वल तो हो जाएगा आम लोगो 60 डिग्री लिखेंगे बेरफोर और अगेल इज 60 डिए यह दोस्तों question number 20 का answer होगे बहुत आसान है दोस्तों इस तरह question आप लोगों खुचे भी solve कर सकते हैं अब इसका next question दखे question number 21 देखे question number 21 हम लोग यह दिया है कि if a equal to the a का coordinate 1,2 दिया गे b का coordinate 3,2 दिया गे है c का 3,2 दिया गया है आर्दी भर्टी से ओफे ट्रेंगिल a b c then so that 10 a equal to 2,10 b equal to 2 upon 3 and 10 c equal to 4 upon 7 यह हम लोगों को प्रूफ करना है तो देखे 10 a का मतलब क्या हो गया एंगिल a को ऑसकर करना यह यह इस लाइन और इस लाइन के एंगील हम लोगों-सक करना कि 2 का मतलब हो गया कि यह एंगिल हम सक करना से अ क्शिए ओने क्या क्या ट्रेंगिल यहांप यह द्रॉट कर लिया है एक का कोश्रेंट वान कॉमा टू 5 का कोड़नेट माइनस 3,2 और C का कोड़नेट 3,2 अब दोस्तों देखिए कि जैसे हम लोगों को 10A स्वो करना है कि यह 1 अपॉन 2 है 10A स्वो करनेट 2 है, इसका मतलब वह गया कि A किसकी साइट से यह एंगल यह किसकी साइट को ठाश करते हैं इस साइट को, यानि कि AB और AC के बीर तो AB और AC के बीच का आगल हम लोगों को फटा़ भागमाना चाहिए यानि A-B स्प्श्राइब और 9 इस एंगल को स्वोग करना है कितना थू अपॉन 3 यह साइट और इस सग्षों क्या पर आगेरा है दो को टीया गिया है तो करने जानते हैं y2 minus y1 upon x2 minus x1 इस त्यों नीकाल देंगे और यह question दोस्तों most important देखें आप लिखेंगे हम लो कि we know that we know that slope का formula क्या होता है y2 minus y1 upon x2 minus x1 ओके अब यहां प लिखेंगे slope of slope of AB अब दोस्ते कि AB के लिए alphabet पहुंद है कौन आता है यह आता है यह होगी X1 Y1 यह होगी X1 Y1 और यह हो जाएगा X2 Y2 यहाप यहाप यहापर mention भी कर सकते हैं देखिए समयने के लिए जिसे AB है यह X1 यह Y1 और यह है X2 और यह है Y2 ओके अब यहाप पुट कर दिए देखि अलसो टू पोजिटिव है अपन में X2-1 X2 का भीलू कितना है? माइनस 3 यह होगा …- X1 X1 का भीलू कितना है? 1 ओके देखिए 2 में से 2 जाएगा तो कितना हो जाएगा? 0 यानि कि 0 अपन में कितना हो जाएगा? माइनस फोर यानिकी जीरो हो जाएगा ओके देखिए यहाँ पे तो हम लोग क्या हो जाएगा एबी का स्लोप कितना हो जाएगा एबी का स्लोप यह हो जाएगा जीरो है सिलोप ऑफ एकवड़ जीरो हो जाए है ओके अब क्या करें बीशी का स्लोप यहां पर हो निकालेंगे देखिया अगे अब यूण सिलोप निकालेंगे फॉला होगए पर्वाइटी मैंसby फॉट फॉट कीजिए तो यहीरू टू माइनस वाइवन वाइवन का वहलों कितना है पॉजिटीव तो यहां ब्रैकेट देने कोई आप सकता नहीं अपॉण में X2 यानिकि 3-1 X1 क्या निगेटिव है तो यहां पर ब्रैकेट देंगे यहां पर कि शोलो कर दें इसको तो BC का स्वूप हो जाएगा यह-4 अपॉन में 3-3 हो जाएगा यानि कि मायनबस 4 अपर उपोन में क्या हो जाएगा 6 कैंसेल कर लिए 2 तू झा 2 3 जाए यानि कि B C का सिलोप हो जाएगा मायनबस 2 अपॉन में 3 लिखेंगे therefore सिलोप आफ BC यानि क्यों जाएगा मायनबस 2 अपॉन में 3 अब सिलोप आफ क्या आफ कुable निकालेंगे लिखेंगे slope of ac लिखेंगे and slope of slope of ac परमला वही रहेगा y2-y1 अपवन में x2-x1 अब देखेंगे ac के लिए ac के लिए क्या हो जाएक अलफाबेट पर कौन आता है यह आता है तो देखिए ac के लिए हो जाएगा y2-y1 यह हो जाएगा y2-2-y1 यहां ब्रैकेट देने कोई आप सकता नहीं है upon x2 x2 का ब्रैकेट देने कोई आप सकता नहीं तो देखिए ac का slope हम लोग कितना हो जाएगा माइनस 4 upon 2 तो cancel कर दिज् Artemisải स्요 जाएगा k дов को हमें तो इसलेख जाएगा क्या की कि अब देखिए अब देखिए आंपीम लोग्रही यहां पर मैसण कर सकतें मेंदेखिए यहां पर किका स्रृफ कितना निकला आया जीरोनिक ये सलोप लोक ओगे जिरू हो गया कि बी सी का सोग कि निकला है यह को कि अब हभी जैसे और जो कि यह zero हों होह ईख डिलाइव डीनलाः जैसे मालदी इस एंगल्लक बात करता है जी से इसे इस पत वুलिए या शन एंडड सेप्स को हुआ हो रहा है इसको मानले सब्सक्राइब यह M1 है और यह M2 है आप किसी को भी M1 M2 लेट कर सब्सक्राइब उसके लिए कोई दिकत नहीं है यह साइट यह एंगल के लिए यह साइट और यह साइट होड़ा है यह M1 और सब्सक्राइब यहां पर निकालए के लिए फैने यहां यहां पर ≫ लगाएंगे इकन लगाते हैं 1 upon 1 plus m1 into m2 अब 10 a का मतलब क्या होगा कि a देखिए यह एंगिल a जो किसकी सैट को touch कर रहा a b और a c को a b का slope 0 था और a c का value कितना था इसी का स्लोप कितना था minus 2 तो इसको माल ली है और इसको माल ली है m2 लिखें यहां पर m1 equal to 0 और m2 equal to minus 2 आब यहां पर देखिए यहां ॐहां जायागा 10 a equal to Valeux पूट कर दिकी M2 M2 का value कितना मानस two मानस M1 का value 0 upon positive m1 into m2 m1 का value कितना जीरो इनतु M2 का value कितना है मानस two यहां फ्र समझे M2 M2 का value है minus two मानस M1 का value कितना जीरो पॉन प्लस M1 का फिली हो जीरो into M2 का फिली हो विल माइनस इसको solv कर लिजे माइनस टू ब्लस कितना हो जायगा जीरो आगे देखें कि यह जाएगा ये टैन ए इक्वल टू हो जाएगा थैन एक्वल्ट होजाएगा माइनस टू अपॉ mandates गॉट ध्यांट लॉटь इसको मोड से भार करेंगे तो हो जाएगा ने immers देरफोर 10A इकोल तो क्या हो जाएगा 2 यही हम लोगों को प्रूव्ट करना था 1st part को सो करना था कि 10A का फैलू कितना हो जाएगा 2 हो जाएगा अर्लों इसी दोर से 2nd part को और 3rd part को solve करेंगे देखिया आगे देखिया आपर नेश्ट वो करना 10B इकोल टू टू अपॉन त्री फोर्मूला वहां पर लागा है 10 थीटा कोल टू मैंनस M1 अपॉन प्लस M1 इंटू एम टू यह थीटा के जाएग क्या बी है देखिये इसको M1 इसको M2 यह इसको M1 इसको M2 लेट कर सकते हैं उसले कोई दिकत नहीं ठीक है तो M1 जीरो है और M2 कितना मैंस 2 अपॉन 3 वह यह आप लेट किया है कि M1 का वैलू जीरो M2 का वैलू मैंस 2 अपॉन 3 अब यहां पूट कर दिजिए देखिये यह होजाएगा माइनस 2 अपॉन 3 मश्कम होजाए मैंस 2 कुल दिखि अपॉन 3 में इसको मोट से बहर किने फैनली की क्या 5000 हो जाएगा तो यहां आनि की voz कितना he जाएगा टू अपों थ्री हो जाएगा ओके यह हो जाएगा हम लोगों को सेकेंड पार्ट भी क्या हो गया प्रूब्ट हो गया अब थर्ड पार्ट से आएंगे अब टैंसी का वेलुऊ को करना है कितना फोर अपों सेवन ठीक इसको भी वह लोगों कर लेंगे देखिए नेस से हैं किसकी साइड को अधर इस साइड को और डजय कर रहा है था क्य पता होना चैना को मान लेते हैं यह क्या मैंटू है अप इसको आगे पीछे भी लिच यह म सकते हैं उसे कोई फर्क ने पड़ेगा ठीक है तो यहां पर लिखे हैं कि एकॉल टो माइस टू पॉन टू क्या है माइस टू लेट कर इसको इसको इसे पूट कर देजिए यहां पर यह हो जाएगा हम लोगो टैन सी इकॉल टो म्टू माइस टू माइस टू माइस एम उन का वहलू कितना है माइस टू अपॉन में थ्री ब्रैक रिस लेए ताक यहां पर निगेटिव साइन चेंज होगा अपॉन में वन प्लस एम वन यानिके माइस टू इन टू सब्सकिना शुर्ण का वहलू कितना है मद्द मास टू आ पॉन में 3 इंटू मद्ध गल्री प्लस प्रिया को M2 के फ़िलिए। मारा कर दरूकिन का Church कर लेघर है चुछ यह होजा एक यह को थार एक यह माम प्लस यह मैश רम टो आपउन में यह ओन इफ शान सुछ फिर सह प्लस और यहां भी क्या प्लस दियो हो जाएगा प्लस यह 2 2 जाओ दियो जाओ जाओ 4 अपपहन थे अंचीड़ आप है पिषे अपनर पूर्ज आप यहां पर दिखे इस इनु ही माइश क्या हो जाओ प्लस अब पिछे भी क्या प्लस है तो साल आगे मुछ छिए त्यों हो जाएगा कि प्लस यह टू अपॉन में यहां भी क्लस काल्स में यह टू हाओ जाए तरी त्री प्लस फूर नहीं से स्टेप देखिए यह हो जाएगा हम लोगों को 10c equal to देखें 2 में से सीख जाएगा तो हो जाएगा minus 4 upon 3 upon में 7 upon में 3 यहां से 3 से 3 यहां पर cancel हो जाएगा यह हो जाएगा 10c का value हो जाएगा कितना माइनस 4 upon 7 अब इसको mod से बाहर कर लिजे पॉजिटिव आजाएगा यह जाएगा 10c equal to 4 upon में 7 यह दूस्त हम लोग के प्रूट करना था कि वीडियो अपलों कैसा लगा मिलते हैं इस वीडियो में तब तकर थेंक यू सो मुच